Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? आई होप आप लोग सब ठीक हैं और अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कवर अप कर रहे हैं। देखिए, रिवीजन जो है वो आपने कंटिन्यू रखनी है। जो भी आपने वीक में किया है प्लीज़ उसको एटलीस्ट सैटरडे और संडे प्लीज़ रिवीजन कीजिएगा, because revision is the key of the success. तो प्लीज़ रिवीजन बिल्कुल मत छोड़िएगा। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डाउट्स जो है वो ज़रूर शेयर कीजिएगा। बढ़ते हैं आज के लेक्चर की ओर जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात की जा रही है मटर्नल मोर्टेलिटी रेट के बारे में। अभी हाल ही में ही रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के द्वारा अभी यहाँ पे एक बुलेटिन रिलीज़ किया गया है मटर्नल मोर्टेलिटी रेट के रिकॉर्डिंग। मटर्नल मोर्टेलिटी रेट क्या होता है? जब 1000 बच्चों का जन्म होता है उस पर कितनी मदर जो हैं उनकी डेथ हो रही है बच्चे के जन्म के बाद, तो ये क्या है? मटर्नल मोर्टेलिटी रेट। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। जो हमारी कंट्री में इसके जो केसेस है वो काफ़ी ज़्यादा कम हुए हैं। मटर्नल मोर्टेलिटी रेट जो है वो हमारी कंट्री में बहुत ज़्यादा कम हुआ है। तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के द्वारा अभी ये सैम्पल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो भी रिलीज़ किया गया है कि स्पेशल बुलेटिन है ये, स्पेशली मटर्नल मोर्टेलिटी रेट जो है हमारी कंट्री में 2017 से लेकर 2019 तक का यहाँ पे काउंट किया गया है। अगर बात करें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, उनके द्वारा बोला गया है कि जो मटर्नल डेथ है is the death of a woman, यानी कि वुमेन की डेथ होना जब वो प्रेग्नेंट हो, ठीक है, और जो बच्चे की जो जैसे प्रेगनेंसी है उसको टर्मिनेट कर दिया जाता है फोर्टीन, अ, टू डेज़ के, फोर्टी टू डेज़ के अंदर अंदर जब वुमेन्स की डेथ हो जाती है उसको काउंट किया जाता है, ठीक है। तो मटर्नल मोर्टेलिटी रेशो को अगर हम डिफाइन करें तो नंबर ऑफ मटर्नल डेथ जो होती है ड्यूरिंग गिवन टाइम, अ, पर बर्थ जो होता है 1 लाख बच्चों का जब बर्थ होता है, ठीक है, यानी कि ओवरऑल यहाँ पे काउंट किया गया है 1 लाख लाइव्स बर्थ जब होते हैं उस टाइम ड्यूरेशन में सेम टाइम में कितनी मदर्स की डेथ हो रही है, ठीक है, तो उसको हम मटर्नल मोर्टेलिटी रेशियो काउंट करते हैं। मटर्नल मोर्टेलिटी रेशियो जो है हमारी कंट्री में पिछले कुछ सालों से काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हुआ है, यानी कि 10 पॉइंट्स जो हैं ये डिक्लाइन हुआ है। 113 था, ठीक है, 2016-18 में, तो 103 हो गया 2017-19 का जब ये सर्वे किया गया, यानी कि 8.8% जो है ये मटर्नल मोर्टेलिटी रेशियो जो है ये डिक्लाइन हुआ, ठीक है। हमारी कंट्री जो है ऑब्वियस है विटनेस रही प्रोग्रेसिव जो रिडक्शन हुआ मटर्नल मोर्टेलिटी रेट का, ठीक है, 130 यहाँ पे पॉइंट्स थे, ठीक है, 2014-16 तक जो काउंट किया गया ईयर, 122 रहा 15-17 में, क्लियर, 113 रहा 2016-18 में, और 103 आपको देखने को मिला जो हाल ही में ही अभी ये बुलेटिन स्पेशल बुलेटिन रिलीज़ किया गया है। तो काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है और हमारी कंट्री के लिए ये काफ़ी अच्छी बात भी है, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करें history of maternal mortality rate हमारी कंट्री में, यहाँ पे जो बात की गई है जो डिक्लाइन हुआ, यहाँ पे आप देख सकते हैं डिक्लाइन हुआ, डिक्लाइन हुआ जो हमारी कंट्री में मटर्नल मोर्टेलिटी रेशियो 2030 तक यहाँ पे टारगेट रखा गया है कि हमने बिल्कुल ये चीज़ें जो हैं वो कम करनी है, ठीक है।
तो number of mortality death per lakhs per lakhs जो है लाइफ बर्थ पे काउंट किया जाता है, ठीक है। हमारी कंट्री में one of the many countries में से एक है जहाँ पे high amount of pregnancy related death जो थी वुमेंस की वो देखने को मिलती थी एवरी ईयर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमारी कंट्री में कम हुई हैं। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। उसके अलावा यहाँ पे देखते हैं सबसे ज़्यादा मटर्नल मोर्टेलिटी रेट, यानी कि सबसे ज़्यादा वुमेंस की डेथ ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, जब प्रेगनेंसी जो टर्मिनेट कर दी जाती है उस दौरान जब वुमेंस की डेथ होती है सबसे ज़्यादा कौन सी कंट्री में होती है, वो है यूएसए। हमारी कंट्री जो है यहाँ पे हमारी कंट्री जो है टॉप टेन लिस्ट में नहीं है क्योंकि हमारी कंट्री का जो लेवल है इसमें वो इसमें रिडक्शन देखने को मिल रही है। उसके बाद है France, Canada, UK, Australia, Switzerland, Sweden, Germany, Netherland and Norway, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब अपनी कंट्री के बारे में अगर हम बात करें, इंडिया जो है, इंडिया को द्वारा नेशनल हेल्थ पॉलिसी लाई गई जिसमें टारगेट जो रखा गया, target of hundred per lakh live birth by twenty twenty. Certainly जो United Nation sustainable development goal है उनका टारगेट भी है कि सेवेंटी जो है सेवेंटी पर लाख लाइव बर्थ जो है ट्वेंटी थर्टी तक हम लोगों ने यहाँ पे टारगेट अचीव करना है। अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की मैं बात करूँ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यूनाइटेड नेशन के सेवनटीन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, अलग अलग गोल सेट कर रखे हैं कि कैसे हमने गरीबी को हटाना है, कैसे हमने भूखमरी को ख़त्म करना है वर्ल्ड लेवल पे, कैसे हमने अच्छी हेल्थ और वेलबींग यहाँ पे सेटअप करना है, अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड करवानी है, जेंडर जो इनइक्वालिटी देखने को मिलती है सोसाइटी में वहाँ पे जेंडर इक्वालिटी लेके आनी है और साफ़ सुथरा पानी पीने लायक लोगों को प्रोवाइड करवाना है। तो ऐसे जो टारगेट्स हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि लाइफ बिलो वाटर, जैसे वाटर पोल्यूशन देखने को मिलता है, लाइफ बिलो वाटर में जो जीव जंतु रहते हैं, स्पीसीज रहती है, प्लांट स्पीसीज रहती हैं, टर्टल्स रहते हैं, मछलियाँ काफ़ी ज़्यादा होती हैं, जो वाटर पोल्यूशन के कारण उनकी जानें जो हैं जाती हैं। कल ही हमने बात की थी जो केमिकल वेस्ट जो है डंप किया जाता है ओशियंस में, रिवर्स में, उसके कारण जो है ओशियंस के अंदर जो जीव जंतु हैं उनकी जान को खतरा होता है। लाइफ ऑन अर्थ के बारे में, ठीक है, पेड़ को काटना नहीं है, डिफोरेस्टेशन नहीं करना, हम लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा एफोरेस्टेशन करना है। अगर डेवलपमेंट के नाम पे हम पेड़ काट रहे हैं, कहीं पे बिल्डिंग बनानी है, कहीं पे रोड्स बनाने हैं, तो अगर काट रहे हैं तो कहीं और जगह हम लोगों ने क्या करना है, पेड़ को लगाना है, ठीक है। तो ऑल्टरनेटिव चीज़ें रख के चलनी है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो ये टारगेट्स जो रखे गए हैं टू थाउजेंड थर्टी तक के टारगेट्स सेट किए गए हैं यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। अभी इसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के नाम से जाना जाता है। इसको इससे पहले कौन से नाम से जाना जाता था ये आप लोगों ने बताना है, ये आपका होमवर्क है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। इसके अलावा हम बात करें तो मैनी डेवलप कंट्रीज जो हैं सक्सेसफुली उनके द्वारा M R M M R जो है मटर्नल मोर्टेलिटी रेट जो है उसको सिंगल डिजिट में लाया गया है, यानी कि टारगेट जो है ज़्यादा जहाँ पे मटर्नल मोर्टेलिटी रेट था उसको कम किया गया है। जैसे कि इटली हो गया, नॉर्वे हो गया, पोलैंड हो गया, बेलारूस हो गया, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको कम मोर्टेलिटी रेट देखने को मिलता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे बात करें जैसे कि सेवन बोथ कंट्री जैसे जर्मनी हो गया, यूके हो गया, ठीक है, तो टेन जो है कनाडा में, नाइनटीन जो है यूएसए में है, ठीक है। मोस्ट इंडियाज नेबर्स की बात करें तो नेपाल का वन एटी सिक्स है, बांग्लादेश का वन सेवेंटी थ्री है, यानी कि हमारी जो नेबर कंट्रीज़ है। अगर मैं बात करूं हमारी कंट्री के साथ कौन सी कंट्री का बॉर्डर जो है वो सबसे ज़्यादा टच करता है, ये आपका होमवर्क है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पाकिस्तान का वन फोर्टी है जो हायर है मटर्नल मोर्टेलिटी रेट। उसके अलावा चाइना और श्रीलंका में बात करें तो एटीन पॉइंट थ्री है और श्रीलंका में है थर्टी सिक्स रिस्पेक्टिवली। यहाँ पे देखें तो अपनी कंट्री के अकॉर्डिंग, ठीक है, हमारी कंट्री की रैंक कितनी है इसमें, यानी कि वन थर्टीन यहाँ पे काउंट किया गया है। उड़ीसा में सबसे ज़्यादा वन फिफ्टी, ठीक है, सबसे ज़्यादा आपको असम में मटर्नल मोर्टेलिटी रेट देखने को मिलता है। उससे कम देखें तो उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, हमारी कंट्री में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है उत्तर प्रदेश में ही पाई जाती है। और लोकसभा की जो सीटें हैं अस्सी सीटें हैं जो उत्तर प्रदेश की है लोकसभा में, ठीक है। तो अगर बोलते हैं कि अगर लोकसभा की सीट्स के लिए कॉन्स्टिट्यूंसी जो उत्तर प्रदेश की है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी की कॉन्स्टिट्यूंसी भी कहाँ पे थी, उत्तर प्रदेश की थी, ठीक है, एक वाराणसी की थी, एक उत्तर प्रदेश की थी, ठीक है। उन्होंने क्या किया, जब वो उत्तर प्रदेश की जो वाराणसी से जीत गए तो उन्होंने गुजरात वाली सीट को छोड़ दिया था, ठीक है। तो एट्टी जो है अस्सी सीटें हैं लोकसभा की, अगर कब्जा हो गया उत्तर प्रदेश की वाराणसी या उत्तर प्रदेश की कॉन्स्टिट्यूंसी में, यानी कि फिर सत्ता उसके हाथ में है, ठीक है, ऐसा माना जाता है। तो सबसे कम मटर्नल मोर्टेलिटी रेट जो है केरला में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पे, अगर आप किसी राज्य से आते हैं तो मटर्नल मोर्टेलिटी रेट कितना है आपके राज्य में, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। उसके अलावा हम बात कर लेते हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए जैसे सम स्पेसिफिक जो फाइंड किया गया है कि उससे पहले ये वाली स्लाइड देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हेल्दी ट्रेंड की बात की गई है, जो मटर्नल मोर्टेलिटी रेट है बिटवीन 2016 से लेके 2018 तक का जो ड्रॉप हुआ काफ़ी ज़्यादा कम हुआ, ये रेट 113 हुआ, ठीक है। मोस्ट यहाँ पे 100 डेथ देखने को मिली लेसर देन दी ईयर, यानी कि 100 से कम डेथ देखने को मिली 2007 और 2009 में, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे जो बात की जा रही है स्टेट स्पेसिफिक फाइंडिंग, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के टारगेट जो रखे गए हैं वही उन्हीं टारगेट को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे गोल्स जो है वो सेट किए गए। जैसे केरला का थर्टी रहा, Maharashtra thirty eight, Telangana fifty six, Tamil Nadu fifty eight, Andhra Pradesh fifty eight, Jharkhand sixty one, Gujarat seventy. Kerala में रिकॉर्ड किया गया सबसे कम मटर्नल मोर्टेलिटी रेट। केरला जो है इससे पहले वन ज़ीरो थ्री था रेट मटर्नल मोर्टेलिटी रेट का, अब काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है, ठीक है। केरला में मटर्नल मोर्टेलिटी रेट जो है वो ड्रॉप हुआ ट्वेल्व पॉइंट से, ठीक है। लास्ट जो बुलेटिन में अगर बात करें फोर्टी टू देखने को मिला था, टू थाउजेंड फोर्टी टू देखने को मिला था, पहले था फोर्टी थ्री। क्लियर? तो नाइन स्टेट्स ऐसी हैं आज के टाइम में जहाँ पे मटर्नल मोर्टेलिटी रेट जो है वो सेट किए गए हैं, ठीक है। अबव सेवन से बात करें तो कर्नाटका में 83 है, हरियाणा में 96 है, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, पंजाब, पंजाब का आप देख सकते हैं 114 है मटर्नल मोर्टेलिटी रेट। तो याद रखिएगा जिन स्टेट से आप लोग आते हैं उन स्टेट के बारे में आप लोगों को याद रखना है। उत्तर प्रदेश में मटर्नल मोर्टेलिटी रेट है 167, ठीक है। असम में है 205 जो सबसे ज़्यादा है। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारी गवर्नमेंट के द्वारा कुछ इनिशिएटिव्स भी लिए गए हैं ताकि हम मटर्नल मोर्टेलिटी जो देखने को मिलती हैं चीज़ें उसको कम कर सकें, ठीक है। तो जनानी सुरक्षा योजना जो है अंडर नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर इसको स्टार्ट किया गया, ठीक है। और यहाँ पे प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान यहाँ पे चलाया गया। यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाएगा fixed day sure comprehensive quality antenatal जो केयर फ्री है, यानी कि जो बच्चे रहते हैं न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं उनकी केयर के लिए यहाँ पे फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई गई। Cost to pregnant women to ninth of every month, ठीक है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, पोषण अभियान एंड लक्ष्य एंड गाइडलाइंस यहाँ पे दी गई, लक्ष्य गाइडलाइंस दी गई, ठीक है। तो I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। उसके अलावा हम बात करते हैं रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के बारे में, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर आता है। ये क्या कम, क्या काम करते हैं, सेंसस, जो सेंसस आता है हर दस साल बाद, ठीक है। 2021 का आना था बट कोविड के ड्यूरेशन में वो सारी चीज़ें जो है वो कैंसिल कर दी गई, डिले हो गई थी, ठीक है। तो लास्ट जो सेंसस है 2011 का, जिसके अकॉर्डिंग ये डाटा सारा सेटअप किया जाता है। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर आता है और ये पॉपुलेशन सेंसस कंडक्ट करवाता है, मोनिटर करते हैं कि इंप्लीमेंटेशन जो हो रहा है, स्पेशली जो डेथ हो रही है, बर्थ हो रहे हैं बच्चों के, ठीक है, लोग, लोगों की डेथ हो रही है, एक जगह तो डेथ हो रही है, दूसरी जगह बच्चे भी पैदा हो रहे हैं, ठीक है। तो उन चीज़ों को क्या करना, मोनिटर करना, ठीक है। और यहाँ पे एस्टिमेट लगाया गया स्पेशली जो फर्टिलिटी एंड मोर्टेलिटी है, ठीक है, सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम को यूज़ करके। सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो रहता है ये लार्जेस्ट डेमोग्राफिक सैंपल सर्वे होता है जो हमारी कंट्री में कंडक्ट करवाया जाता है। इंपॉर्टेंट बात ये है कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया को कब फाउंड किया गया, 1961 में किया गया। हेडक्वार्टर इसके न्यू दिल्ली में है। आज के टाइम में registrar general and census commissioner कौन है, वो है विवेक जोशी। तो प्लीज़ आप लोग याद रखिएगा इसको, जो डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं रोहिंग्या मुस्लिम्स के बारे में। आखिर रोहिंग्या मुस्लिम है कौन, ये कहाँ से आए, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, रोहिंग्या जो कम्युनिटी है ये मुस्लिम एथनिक कम्युनिटी है। म्यांमार के रखाइन स्टेट से इनको क्या किया गया, इनको यहाँ से बाहर निकाल दिया गया, ठीक है, क्योंकि म्यांमार में क्या हो गया, मिलिट्री रूल हो गया आज के टाइम में। तो रखाइन स्टेट में ये सारी मुस्लिम कम्युनिटी पाई जाती थी। यहाँ पे सितवे पोर्ट आपको देखने को मिलता है। यहाँ से ये माइग्रेट होके कभी कोई कंट्री में गई, हमारी कंट्री में भी आए, बांग्लादेश में भी गए, ठीक है। बोला जा रहा है कि अप्रोक्स टेन थाउजेंड रोहिंग्या मुस्लिम जो है हमारी कंट्री में एंटर किए गए। तो बांग्लादेश का यहाँ पे भाषण चार आइलैंड है, यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, भाषण चार आइलैंड जो है, जो फ्लोटिंग आइलैंड है, ठीक है, ये फ्लोटिंग आइलैंड है, ये ये कभी भी डूब सकता है। तो इसके बारे में इंटरनेशनल लेवल पे बिल्कुल भी रिकॉग्नाइज नहीं किया गया कि इनके केयर के बारे में भी हम लोग सोचें। तो बांग्लादेश गवर्नमेंट के द्वारा प्रपोज किया गया था सेटलिंग जो है रोहिंग्या की भाषण चार आइलैंड पे, जो एक फ्लोटिंग आइलैंड है, ठीक है, कभी भी ये बह सकता है पानी में, ठीक है। तो मेघना रिवर पे ये आइलैंड सिचुएटेड है, ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। तो ये एथनिक कम्युनिटी है, मुस्लिम कम्युनिटी, जो म्यांमार के रखाइन स्टेट से बिलोंग करती है, ठीक है। तो इसके बारे में हम देखते हैं कि अभी ये न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि रिसेंटली ही नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के द्वारा यहाँ पे पाया गया है कि सिक्स पीपल को अरेस्ट किया गया है, क्योंकि वो क्या कर रहे थे, इलीगल ट्रैफिकिंग में उनको पकड़ा गया है रोहिंग्या मुस्लिम्स की, ठीक है। रोहिंग्या मुस्लिम के वुमेन्स हो गए, बच्चे हो गए, उनकी इलीगल ट्रैफिकिंग के मामले में छः लोगों को गिरफ्तार किया गया है। रोहिंग्या मुस्लिम को यूनाइटेड नेशन के द्वारा डिस्क्राइब किया गया है कि ये मोस्ट प्रोसिक्यूटेड माइनॉरिटी है, ठीक है, हमारे कंट्री में, सॉरी पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में, ठीक है। तो यहाँ पे जो बात की जा रही है कि इश्यूज एंड कंसर्न क्या है इंडिया की सिक्योरिटी को लेके, नेशनल सिक्योरिटी को लेके बहुत ज़्यादा थ्रेट है, ठीक है। इनको इतना तंग किया जा रहा है कि आने वाले टाइम में इनके द्वारा कई बार ऐसी सिचुएशन देखने को मिल सकती है कि ये हमला भी कर सकते हैं, ठीक है, हमारी कंट्री की सिक्योरिटी के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरा है, ठीक है। क्लैश हो सकता है इंटरेस्ट, यानी कि बहुत जैसे कि बांग्लादेश में ये क्या है सेटल्ड है, उन बांग्लादेश कंट्री के साथ हम लोगों के कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं, ठीक है, अगर ध्यान नहीं दिया गया तो। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी देखने को मिल सकती है, मिलिटेंसी का जो प्रॉब्लम है वो भी राइज अप हो सकता है पर्टिकुलर एरिया में। ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मामले बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है एक पर्टिकुलर एरिया में वो भी डिस्टर्ब हो सकती है। लॉ एंड ऑर्डर की मैं बात करूँ, हमारी शेड्यूल में यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में शेड्यूल्स है, टोटल टेन शेड्यूल्स है, उसमें आपको टोटल कितनी लिस्ट देखने को मिलती हैं, ठीक है, यानी कि ट्वेल्व शेड्यूल्स में आपको सेवन शेड्यूल की बात करें उसमें तीन लिस्टें हैं, ठीक है, एक यूनियन लिस्ट है, एक स्टेट लिस्ट है और एक कॉन्करेंट लिस्ट है, ठीक है। तो इन लिस्ट में अगर बात करें लॉ एंड ऑर्डर जो है ये स्टेट लिस्ट में आता है, ये याद रखिएगा। पुलिस का भी जो सब्जेक्ट है ये भी किस में आता है, स्टेट लिस्ट में आता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है। अब बताइएगा मेरे को, आपका होमवर्क है कि एजुकेशन जो है ये कौन सी लिस्ट में इसको रखा गया है, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि रोहिंग्या जो ग्रुप है, मुस्लिम कम्युनिटी जो है वो कहाँ से निकल के आई हैं। वे फॉरवर्ड की बात करें कि हमें रिफ्यूजी के प्रोटेक्शन के लिए एक फ्रेमवर्क रेडी करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। 1951 में एक कन्वेंशन था, रिफ्यूजी कन्वेंशन, उसका भी हम पार्ट नहीं है, ठीक है। 1967 में इंडिया के द्वारा largest recipients refugee in the world, यहाँ पे एक प्रोटोकॉल जो है वो लाया गया था।
अगर सार्क कंट्री की बात करें, सार्क फ्रेमवर्क भी रेडी करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इंडिया के द्वारा ऑल्सो इनिशिएटिव लिया गया था, एनकरेज किया गया सार्क कंट्रीज़ को। सार्क की फुल फॉर्म क्या होती है? South Asian Association for Regional Cooperation, ताकि हम इनके रिगार्डिंग एक रूल बना सकें, ठीक है, इन, इनके ऊपर फोकस किया जा सके और इनकी प्रोटेक्शन के लिए चीज़ें जो हैं वो लाई जा सके। अब हम सार्क के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। सार्क की फुल फॉर्म आप लोगों को याद रखनी है सबसे पहले, जो आपको वन डे एग्जाम में सार्क की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है। सार्क में टोटल कितनी कंट्रीज़ हैं? सार्क में टोटल आपको एट कंट्रीज़ देखने को मिलेगी, ठीक है, जैसे अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, ठीक है, India, Maldives, Nepal, Pakistan and Sri Lanka also. South Asian Association for Regional Cooperation ये इस्टेब्लिश किया गया इसको एक चार्टर के द्वारा जो ढाका में हुआ था, यानी कि ढाका में इसकी ओपनिंग की गई थी एट दिसंबर नाइनटीन एटी फाइव में, याद रखिएगा इसको, ताकि लाइफ की जो क्वालिटी है इम्प्रूव की जा सके, क्वालिटी ऑफ लाइफ, ठीक है, इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस दिया जा सके, सोशल प्रोग्रेस हो सके, हो सके, कल्चरल डेवलपमेंट हो सके एक रीजन में, ठीक है, प्रमोट किया जा सके strength and collective self reliance among the countries, contribute to the mutual trust, understanding and appreciation of one another problems, ताकि जो एक एरिया में किसी भी कंट्री में कोई प्रॉब्लम आ रही है उसको हम टैकल कर सकें साथ में मिलके, ठीक है, और फोकस दिया जा सके कल्चरल पे, टेक्निकल एंड साइंटिफिक फील्ड में, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। इसके अलावा हम बात करते हैं नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के बारे में, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है ये किसके अंडर इसको रखा गया, किस एक्ट के द्वारा इसको इस्टेब्लिश किया गया है। नेशनल इन्वेस्टि-, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है एक्ट लाया गया एक 2008 में इसको इस्टेब्लिश किया गया और ये सेंट्रल एजेंसी है, इन्वेस्टिगेट करती है अगर कोई सॉवरेनिटी को हर्ट करता है, ठीक है, सिक्योरिटी एंड इंटीग्रिटी जो है हमारी कंट्री की उसको हर्ट करने की कोशिश करता है, स्टेट की सिक्योरिटी को हर्ट करता है, फ्रेंडली रिलेशन जो होते हैं हमारे अनदर कंट्री के साथ उसको हार्म करने की कोशिश करता है, ठीक है, against atomic and nuclear facility के अगेंस्ट जाके काम करता है, स्मगलिंग करता है अगर high quality counterfeit Indian currency की, तो उसके ऊपर ये निगरानी रखता है, ठीक है, तो उसके ऊपर ये फैसले सुनाता है और इन्वेस्टिगेट करता है। इंप्लीमेंट की जाती है जो इंटरनेशनल ट्रीटीज़ हमारी कंट्री में, एग्रीमेंट्स वगैरह, कन्वेंशन हो गया, रेजोल्यूशंस हो गया, जो यूनाइटेड नेशंस के होती हैं, उस पर भी फोकस देके चलता है। ऑब्जेक्टिव क्या है कि टेररिज्म के जो आ, मामले देखने को मिलते हैं अलग अलग रीजन में, उसके ऊपर ही इस पर इनके द्वारा शिकंजा जो है वो कसा जाता है, ठीक है। और सेंट्रल का जो central terrorism law enforcement agency है उनके साथ मिलकर ये काम किया करते हैं, ठीक है। हेडक्वार्टर इसके कहाँ पे है? नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के, वो न्यू दिल्ली में है। फाउंडर कौन थे इसके नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के? वो थे राधा विनोद राजू थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एम्प्लॉयज़ आज के टाइम में यहाँ पे कितने काम कर रहे हैं, वो है सिक्स हंड्रेड फोर्टी नाइन है। फाउंड इसको किया गया थर्टी वन दिसंबर टू थाउजेंड एट में, क्लियर। आज के आज के टाइम में चीफ कौन है इनके? वो है योगेश चंद्र मोदी हैं। पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि कौन सी एजेंसी, कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर इनको रखा गया है, ये है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है यहाँ पे जो बात की जा रही है वो है Indian railway first Gati Shakti cargo terminal को इनोग्रेट किया गया है, ठीक है। गति शक्ति जो प्रोग्राम है हमारी कंट्री के honourable prime minister of India जो है उनके द्वारा ये गति शक्ति प्रोग्राम यहाँ पे अनाउंस किया गया था। इंडियन रेलवे के द्वारा first Gati Shakti cargo terminal commission जो है कहाँ पे इन ऐसे ऐसे आसनसोल डिवीज़न जो है, ठीक है, pursuance of the prime minister's vision Gati Shakti. First ये है जीसीटी कमीशन जो किया गया है इंडियन रेलवेज के द्वारा, ठीक है। तो इसको जी पॉलिसी जो लाई गई थी 2021 में लाई गई थी ताकि हम जो एनहेंस कर सके इंडियन रेलवे की जो अर्निंग है उसको। कमीशनिंग जो की गई है टर्मिनल की, यहाँ पे जो बात की जा रही है कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, स्पेशली हमारी जो इकोनॉमी है उसमें काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगा हमारी नेशन का, ठीक है। अब बात करते हैं पीएम गति शक्ति स्कीम के बारे में। पीएम गति शक्ति स्कीम जो है 2021 में गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया एक एम्बिशियस, जिसका नाम रखा गया गति शक्ति स्कीम। ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्लानर है, नेशनल मास्टर प्लान यहाँ पे सेटअप किया गया और ये मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी प्लान यहाँ पे लाया गया। और ये यहाँ पे जो प्लानिंग की जाएगी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट यहाँ पे इस्टेब्लिश करने की बात की जा रही है, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट या कहीं रोड बनाया जाएगा, रेलवे लाइंस यहाँ पे बिछाई जाएंगी, ठीक है, हेलीपैड्स बनाए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लॉजिस्टिक कॉस्ट यहाँ पे देखने को मिलेगी और इंश्योर किया जाएगा कि कैसे हमने इम्प्लीमेंटेशन करना है प्रोजेक्ट्स का आने वाले चार सालों में। फोकस दिया जाएगा कि ग्राउंड लेवल पे वर्क करना है। और सबसे पहले यहाँ पे बात जो की जा रही है फोकस देने की कि ग्राउंड लेवल पे हमने क्या करना है, यहाँ पे डेवलपमेंट करने की बात करनी है और कॉस्ट सेविंग यहाँ पे प्रोजेक्ट लेके आने हैं। और हम गति शक्ति जो स्कीम है, इस गति शक्ति स्कीम में सबज्यूम किया जाएगा जो नेशनल स्ट्रक्चर जो पाइपलाइन सिस्टम है जो लॉन्च किया गया था 2019 में। एम क्या रहेगा इसके तहत कि कार्गो हैंडलिंग कैपेसिटी को क्या करना है, इंक्रीज करना है ताकि कॉस्ट इफेक्टिव चीज़ें देखने को मिले, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जो चीज़ें लेके जानी है उसमें काफ़ी ज़्यादा जो खर्चा रहता है उसको कम किया जा सके, ठीक है। तो यहाँ पे इसी के साथ साथ एम है गवर्नमेंट का कि 11 इंडस्ट्रियल जो कॉरिडोर है उसको सेटअप करना। ऑलरेडी यहाँ पे न्यू डिफेंस कॉरिडोर भी सेटअप किए गए हैं, जैसे तमिलनाडु में और एक उत्तर प्रदेश में, याद रखिएगा, ठीक है। फोर जी कनेक्टिविटी विलेजेस में लेके आना, जो विलेजेस में आज तक भी फोर जी कनेक्टिविटी नहीं है, बहुत ज़्यादा कम आपको नेटवर्क देखने को मिलता है। और यहाँ पे ऐड किया जाएगा सेवनटीन थाउजेंड जो गैस पाइपलाइन है, गैस पाइपलाइन जो नेटवर्क है सेवनटीन थाउजेंड किलोमीटर का, ठीक है। तो गैस पाइपलाइन नेटवर्क को भी यहाँ पे प्लेस करने की बात की गई है। और इससे हेल्प मिलेगी कि एम्बिशियस टारगेट जो है गवर्नमेंट के 2024 के वो सेट सेटअप किए गए हैं। तो छोटी-छोटी चीज़ों को यहाँ पे कंप्लीट करते ही टारगेट जो है वो सेट किए गए हैं, ठीक है। यानी कि छोटी-छोटी चीज़ों को हम कंप्लीट करेंगे तभी हम टारगेट को अचीव कर पाएंगे, ठीक है।
इंक्लूडिंग यहाँ पे जो एक्सपेंड किया गया है नेशनल हाईवे नेटवर्क भी, ठीक है, टू लाख किलोमीटर का नेशनल हाईवे नेटवर्क को कंप्लीट करना है और more than two hundred air airports setup करनी है, हेलीपोर्ट सेटअप करनी है और वाटर जो एरोडोम्स है उसको भी सेटअप करने की यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं गति शक्ति मास्टर प्लान जो लाया गया है कि रोड कैपेसिटी को इंक्रीज़ करना है, रेलवे ट्रांसपोर्ट जो कार्गो कैपेसिटी है उसको 1600 टन तक फाइनेंशियल ईयर 2025 तक कंप्लीट करना है। उसके अलावा यहाँ पे बात करें एयरपोर्ट्स के बारे में, अराउंड 200 न्यू एयरपोर्ट्स बनाने की यहाँ पे बात की गई है गति शक्ति मास्टर प्लान के तहत, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात करें ट्रांसमिशन नेटवर्क की, ठीक है, यानी कि पावर सप्लाई की बात करें तो विलेज लेवल पे आज के टाइम पे भी अगर लाइट चली जाए तो दो दो तीन तीन दिन लाइट नहीं आती है, कई एरियाज़ हैं ऐसे, तो वहाँ पे भी ये सिस्टम को कम करने की बात की गई, यानी कि ऐसी जो प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है उसको भी टैकल किया जा सके। रिन्यूएबल कैपेसिटी की बात करें, इसको भी इंक्रीज़ करने की बात की गई है 225 गीगावाट 2025 तक, ठीक है। Four G connectivity village level पे प्रोवाइड करवाना, इसके बारे में भी इस मास्टर स्कीम, इस मास्टर प्लान में बात की गई है, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे जो बात की जा रही है टोयोटा मिराई के बारे में, टोयोटा मिराई आखिर है क्या? Union मिनिस्टर जो है road transport and highway Shri Nitin Gadkari ji, इनके द्वारा world most advance technology development develop जो green hydrogen fuel cell electric vehicle Toyota Mirai को अभी यहाँ पे क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है न्यू दिल्ली में, यानी कि हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल से ये गाड़ी चलेगी। टोयोटा मिराई जो है इंडिया की first fuel cell electric vehicle है जो कम्प्लीटली हाइड्रोजन फ्यूल पे चलेगी। टोयोटा मिराई जो है इसको लॉन्च किया गया by the Toyota Kirloskar motor private limited के द्वारा and international centre for automotive technology के द्वारा, जो एक पायलट प्रोजेक्ट के अंडर इसको रखा गया था। स्टडी और इवेल्युएट किया गया कि टोयोटा मिराई की परफॉर्मेंस जो है इंडियन रोड्स में वो कैसी देखने को मिलेगी, ये सारी चीज़ें भी स्टडी की गई और क्लाइमेटिक कंडीशन भी यहाँ पे काउंट की गई, ठीक है। अब हाइड्रोजन फ्यूल के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिर ये इसको फ्यूल जो है ये बनता कैसे है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी है, पानी का जो है फॉर्मूला होता क्या है वाटर का, वो होता है एच टू ओ, ठीक है। एच टू ओ होता है पानी का फॉर्मूला। तो इसको क्या करते हैं हम, यहाँ पे जो पानी है इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज देखने को मिलते हैं आपको, ठीक है। तो ऑक्सीजन जो है उसको अलग कर दिया जाता है इसमें, ठीक है। हाइड्रोजन को यहाँ पे अलग कर दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें हाइड्रोजन को क्या किया जाता है, कंप्रेशन किया जाता है, फिर इसको कंप्रेशन करके फ्यूल बनाया जाता है जो हम डायरेक्टली व्हीकल्स में यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि हाइड्रोजन जो फ्यूल है वो कैसे बनाया जाएगा। यहाँ पे भी आप देखिए फ्यूल सेल स्टॉक क्या है, ठीक है। <coughs> यहाँ पे अगर बात करें ये जो वाइट रेड जो आपको देखने को मिल रहे हैं ठीक है। तो रेड जो डॉट डॉट यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, ये हाइड्रोजन फ्यूल की बात हो रही है जो रिसाइकल होके वापस जो गैस की फॉर्म में ये बाहर जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, तो ये गैस की फॉर्म में जो बाहर जा रहा है, और ये है कैथोड, ये एनोड होता है और ये है कैथोड, ठीक है। पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज आपको देखने को मिलते हैं। और ये ब्लू वाले जो हैं ये ऑक्सीजन के आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो एयर एंड वाटर वेपर, तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। और गैस डिफ्यूजन लेयर जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है फेडे चेस ओलंपियाड 2022 के बारे में। इंडिया जो है, हमारी कंट्री जो है ये होस्ट करने जा रही है 2022 का चेस ओलंपियाड। तो ये हिस्ट्री में पहली बार हो रहा है आज़ादी के बाद। आज़ादी के बाद हमारी कंट्री जो है चेस ओलंपियाड 2022 ये फर्स्ट टाइम होस्ट करने जा रही है। और इसका जो रहेगा एडिशन, ये फोर्टी फोर्थ एडिशन है ओलंपियाड का, जो चेन्नई में होने जा रहा है। और ये जुलाई टू अगस्त तक चलेगा, यानी कि 26 जुलाई से लेके 8 अगस्त तक चलेगा इसी ईयर। तो फर्स्ट टाइम हमारी इंडिया इसको होस्ट कर रही है फेडे चेस ओलंपियाड को सिंस 1927 के बाद। तो 1927 में ब्रिटिशर्स का रूल था, उसके बाद हम अब इसको क्या कर रही हैं, यहाँ पे होस्ट करने जा रही हैं। ओरिजिनली इस इवेंट की बात करें तो ये रशिया में होने वाला था। रशिया और यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्ट है उसके चलते इसको कैंसिल किया गया और हमारी इंडिया में यहाँ पे इसको जो है ये गेम जो है ये होस्ट करने जा रही है हमारी कंट्री, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम बात करते हैं मिसेस कुमुद बैन जोशी। मिसेस कुमुद बैन जोशी जो थी, इनकी हाल ही में अभी डेथ हुई है। तो फॉर्मर ये गवर्नर थी आंध्र प्रदेश की, कुमुद बैन मनीशंकर जोशी बोलते हैं इनको, ठीक है। तो ये 88 ईयर में इनकी डेथ हुई है। मिसेस जो जोशी थी, ठीक है, एज ए गवर्नर इनके द्वारा सर्व किया गया आंध्र प्रदेश में 26 नवंबर 1985 से लेकर नाइनटीन एट, 1990 तक। और ये सेकंड फीमेल गवर्नर थी आंध्र प्रदेश की, किनके बाद? शारदा मुखर्जी के बाद। आंध्र प्रदेश की फर्स्ट फीमेल गवर्नर थी ये शारदा मुखर्जी, उनके बाद जो थी वो थी मिसेस कुमुदबेन जोशी। मिसेस कुमुदबेन जो जोशी थी ये राज्यसभा की मेंबर भी रह चुकी हैं तीन बार, ठीक है, लगातार तीन बार ये राज्यसभा की मेंबर बनी। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर बात करें आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, तेलंगाना, कर्नाटका, यहाँ पे उड़ीसा, यहाँ पे छत्तीसगढ़ और यहाँ पे तमिलनाडु की बाउंड्री जो है स्टेट बाउंड्रीज टच करती हैं। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हैं। अगर कोई भी डाउट होगा इस लेक्चर के रिगार्डिंग तो अपने डाउट्स को है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा और जो क्वेश्चंस आपसे पूछे इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching my video. जय हिंद।